Hello Friends, I am Dr. Parul Karan and I am dentist और आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि Nursing Bottle Carries क्या होता है चाहे आप इसको Nursing Bottle Cavity बोलिए या Nursing Bottle Carries बोलिए ये नाम सजेस्ट करता है कि ये जेनरली बच्चों में ही होता है जो बच्चे रात को सोने वत पे बॉटल लेकर की सोते हैं लाइक दूद से भरा हुआ बोल या जूस से भरा हुआ बोल कोई साभी मीठया चीज से भरा हुआ अगर रहेगा बोल और उसको मुह में लेकर की सोते हैं तो वो Nursing Bottle Carries उनमें जेनरली दिखाई देता है जैसे जैसे एज बलता है तो उनको यह चीज नर्सिंग Bottle Carries उनमें दिखाई देती है क्योंकि उसमें आप इसको कैसे इडेंटिफाई कर सकते हैं लेक उसके सामने के जो दात रहेंगे से अबाउट फो तू फाइफ टीथ सामने के वो ब्लैक डिस्कलर हो जाएंगे तो और कभी किसी केस में वो पेइनफुल भी होता है बच्चों को तो आपको यह जेनरली नर्सिंग Bottle Carries उनहीं बच्चों में दिखाई देता है जिनमें आपको यह बटल लेकर के दूद का बटल लेकर के सोने का जिसको हैबित होता है या जूस से भरा हुआ बटल जिसको लेने का हैबित होता है बहुत सार बच्चे ऐसा हैबिट जनरेट कर लेते हैं इसका जो ट्रीटमेंट है वह कैसे आप कर सकते हैं कि आप धीरे धीरे उस हैबिट को ब्रेक करिए instead of milk or juice you can give water वो अच्छी बात है धीरे धीरे उसको कम करिए make sure करिए कि सोने से पहले उसका पेट भरा रहे ताकि वो दूद ना मांगे and अगर बच्चा दूद पीता है रात में तो आप उसको make sure करिए कि उपर के दाथ and all over जितने भी दाथ हैं आप उसको finger से एक clean cotton का कपड़ा ले करके अच्छे से आप उस दाथ को साफ कर लिजे अगर बच्चे को nursing bottle carries हो गया है तो in that case आप dentist के पास जाकर के उसको दिखाईए तो वहाँ पर सिमेंट जो होता है normal जो सिमेंट रहता है जिसमें fluoride का मात्रा बहुत जादा होता है तो उस वैसे सिमेंट को हम लोग वहाँ पर डाल देते हैं ताकि इन फ्लोचे वह जो सिमेंट है वह फ्लोराइड रिलीज करें और बच्चे को cavities जो है वह बढ़े नहीं obviously जितना डामेज हो गया है वह रिपैर नहीं हो सकता है बट यस आगे future में उतना डामेज नहीं होगा जो बच्चों का टूट पेस्ट होता है वह आप यूज करिए पेडिफ्लोर होता है कैंडी कॉफ होता है और बहुत सारे ऐसे पेस्ट हैं बच्चों के लिए आप वही इस्तमाल करिए क्योंकि उसमें क्या होता है कि फ्लोराइड का मात्रा रहता है पीपी एम जिसको हम बो जो फ्लोराइड बच्चों को चहिए उतना पीपीएम में ही बच्चों की टूथपेस्ट में डाला रहता है ताकि अगर वो ब्रश कर रहे हैं तो उनको काविटीज ना लगें विकर फ्लोराइड से ही हम काविटी को रोग सकते हैं अगर उनको बहुत जादा काविटी है या एसे निर्स बोथ्ल कैविटी बहुत costume मरत ollut कविण ह 맞़ होस तो में या सक कि बच्चों का oral hygiene अच्छे से maintain करिए रात को जब भी आप दूद्ध दे रहे हैं तो उसको अच्छे से साफ करिए बट ये habit को धीरे-धीरे डात के अंदर के साइट से बाहर के साइट से आपको साफ करना है अच्छे से और उसके बाद ही उसको शुलाइए बीच बीच में आप उसको पानी भी दे सकते हैं okay thank you and thank you for listening my video please share and subscribe thank you